हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। yes bank के लिए दो नोटिस जो हैं वो yes bank ने एक्सचेंज को दिए हैं। उन दोनों नोटिस के बारे में डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि उन नोटिस का इम्पैक्ट जो है वो yes bank के शेयर प्राइस पर क्या पड़ सकता है। और यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि आखिर ये जो नोटिस हैं वो शेयर को पॉजिटिवली इम्पैक्ट करेंगे या फिर नेगेटिवली इम्पैक्ट करेंगे। और फिर उसके बाद अभी तक जो इस मंथ में चीज़ें देखने को मिली हैं जिसका इम्पैक्ट जो है पॉजिटिवली भी पड़ा है, नेगेटिवली पड़ा है, तो वो आने वाले टाइम में और कितना इम्पैक्ट कर सकती हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। वीडियो के एंड तक आप जरूर देखें सो that सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले आप यहाँ पर देख पाओगे कल की क्लोजिंग yes bank की पॉजिटिव देखने को मिली थी, लगभग 1.92% का अपसाइड 23.85 पर शेयर जो है वो क्लोजिंग देते हुए नजर आया, यानी कि एक अच्छा खासा माहौल yes bank का बनते हुए नजर आया था और 24.20 का हाई भी बनाया था। अब एक टाइम पर शेयर जो है वो ऑलरेडी अगर आप देखते हो तो तीस रुपये से ऊपर निकल चुका था, लेकिन कुछ चीज़ें जो अभी हम डिस्कस करेंगे उनकी वजह से चीज़ें थोड़ी सी ख़राब हुई है। जैसे कि पिछला एक महीना भी अगर हम अभी तक देखते हैं तो 9% का करेक्शन ऑलरेडी शेयर में है, यानी कि 2.35, यानी कि लगभग ढाई रुपये का करेक्शन शेयर में ऑलरेडी चल रहा है। और वहीं पिछले छः महीने के हालचाल देखते हैं तो यहाँ पर चीज़ें अच्छी हुई हैं, 36% से भी ज़्यादा के रिटर्न्स हैं जो कि एक टाइम पे और ज़्यादा हो गए थे, लेकिन जिस अकॉर्डिंग अभी जैसे एक महीने का करेक्शन है उससे थोड़ा सा और ज़्यादा करेक्शन है, उनकी वजह से शेयर के रिटर्न पर इम्पैक्ट जो है वो पड़ते हुए नजर आया। इसी बीच yes bank की तरफ से एक नोटिस दिया है और इसमें जानकारी दी है कि सेबी की तरफ से जो पेनल्टी लगाई गई है उसके बारे में इन्होंने जानकारी दी है एक्सचेंज को। आ, यहाँ पर अगर आप देख पा रहे होगे कि ये जो आ, पेनल्टी लगी है वो लगी है आरबीआई की तरफ से और लगभग चौबीस सौ पचास रुपये की पेनल्टी लगाई गई है। और यहाँ पर जो कंप्लायंसेस होते हैं वो चीज़ें कुछ भी उनमें भी छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो अगर आप नहीं फॉलो करते हो तो उसकी वजह से पेनल्टी वगैरह लगती है। अच्छी बात यह है कि जो कंपनी है वो प्रॉपरली इंफॉर्मेशन दे देती है टाइमली। वहीं दूसरे नोटिस के बारे में बात करें तो ये नोटिस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें अगर आप देखते हो तो एनालिस्ट मीट यानी इन्वेस्टर मीट के बारे में बात की गई है और ये जो एनालिस्ट मीट है या इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर मीट है 27 मार्च को देखने को मिलेगी। Physical mode Mumbai location organise करने वाली है Nomura financial advisory and securities private limited. ठीक है, तो ये आपको देखने को मिलने वाली है 27 मार्च, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मार्च को।
अब इस MEETING में क्या कुछ चीज़ें हो सकती हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है और यहाँ से आने वाले टाइम में ही पता चलेगा कि हाँ इस में जो डिसीजंस लिए जाएंगे वो शेयर के लिए, कंपनी के लिए कितने ज़्यादा पॉजिटिव रहने वाले हैं, कितने ज़्यादा नेगेटिव रहने वाले हैं। लेकिन अभी तक जो कहानी रही है, एक बार मैं आपको बता देता हूँ क्या कुछ रहा है। जैसे कि जीएमआर हाईवेज ने 700 करोड़ रुपए की जो है फंड रेजिंग की थी और ये अगर आप देखते हो तो yes bank का जो इन्होंने लोन लिया था उसको प्रीपे करने के लिए ये जो फंडिंग है वो करी गई। अब जैसे ही ये बात निकल के आई थी कि 700 करोड़ की फंड रेजिंग हो रही है तो यहाँ से पूरे चांसेस थे कि yes bank की जो रिकवरी है वो हो जाएगी। और यहाँ से अगर आप देखते हो तो ये एक काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव माहौल बनाया था इस न्यूज़ ने भी। आ, यहाँ पर जो इनके इन्वेस्टर्स थे जील ग्लोबल अपॉर्चुनिटी फंड और नोवा ग्लोबल अपॉर्चुनिटी फंड्स, ये यहाँ पर फंड रेजिंग जो है वो करने वाले थे और प्रीपे करने वाले थे। अब अगर आप यहाँ पर देखते हो तो एक और न्यूज़ निकल के आई और इसका भी काफ़ी ज़्यादा जो फ़ायदा है yes bank को मिलते हुए नज़र आया था कि यहाँ पर जो बैंक है वो अपना इक्यावन परसेंट का जो स्टेक है वो बेचने वाली है, इक्यावन परसेंट का स्टेक है जो बेचने वाली है। तो ऐसा क्यों किया जा रहा है? क्योंकि यहाँ पर yes bank जो है वो नए प्रमोटर्स की तलाश में है और वो यहाँ पर जो अभी शेयर होल्डिंग देखते हो उसमें प्रमोटर्स की होल्डिंग ज़ीरो नज़र आती है, तो उसको लगभग 51 परसेंट तक पहुँचाने की प्लानिंग करी जा रही है और इससे करीबन करीबन जो eight to nine billion dollar का वैल्यूएशन है वो टारगेट किया जा रहा है, एम किया जा रहा है। अब यहाँ पे अगर आप देखते हो तो करंट मार्केट कैपिटलाइजेशन लगभग 7.2 बिलियन डॉलर है, तो यहाँ से भी एक बहुत बड़ा सिनेरियो क्रिएट हो सकता है yes bank के लिए। अब यहाँ पे एक चीज़ और है कि इन्होंने ना केवल डोमेस्टिक बल्कि फॉरेन इन्वेस्टर्स को भी बिडिंग के लिए जो है इनविटेशन दिया है, जिसमें बेस्ट एशिया, जापान, यूरोप इन जैसी लोकेशन से भी जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, बैंक्स हैं, उनके कांटेक्ट में भी yes bank अभी नज़र आ रही है, जिससे चीज़ें आपको जो है वो हो सकता है आने वाले टाइम में पॉजिटिव नज़र आ जाए। और इस चीज़ के बाद अगर आप देखोगे तो क्या होगा, SBI, life insurance corporation of India यानी कि LIC, HDFC, ICICI bank, ये जो हैं वो अपनी होल्डिंग्स को कम कर सकते हैं, क्योंकि जब इक्यावन परसेंट का स्टेक वहाँ बेचा जाएगा तो डेफिनेटली ये लोग भी एग्जिट करते हुए नजर आएंगे, जिसमें जो भी मेजर स्टेक होल्डर है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जिसकी होल्डिंग लगभग 26 परसेंट और एलआईसी आप देख पा रहे हो इसकी भी अच्छी खासी होल्डिंग yes bank में बनी हुई है। फिर एक न्यूज जिसने काफ़ी बड़ा पॉजिटिव माहौल बनाया वो ये था कि पेटीएम के जो पेमेंट बैंक के मर्चेंट अकाउंट है उसको खरीदने की जो कोशिश थी उसमें yes bank सक्सेसफुल हुआ है। yes bank और यहाँ पर एक्सिस बैंक, एचडीएफसी और एसबीआई चार बैंक्स हैं जो कि अब इस सर्विसेज को प्रोवाइड करवा रहे हैं अपने क्लाइंट्स को, पेटीएम के क्लाइंट्स को, जो कि एक अच्छी चीज़ भी निकल के आई। बाकी इस न्यूज़ का जो मेन मकसद है वो ये है कि जहां मार्केट में इतने सारे बैंक्स ऑलरेडी हैं जो कि काफ़ी अच्छी कंडीशन में है yes bank के कंपैरिजन में, वो लोग भी इतना एक्टिवली पार्ट प्ले नहीं कर रहे हैं जितना यहाँ पर yes bank करते हुए नज़र आ रहा है। yes bank हर एक पॉसिबल चीज़ें ट्राई कर रहा है जिससे उसकी बैंक को फ़ायदा हो सके और जिससे जो हालत है वो और ज़्यादा इम्प्रूव हो पाए और जिससे जो शेयर है वो भी बढ़े पहले के कंपैरिजन। जैसे कि पहले 400 के आसपास ट्रेड करता था तो वहाँ तो नहीं, लेकिन अगर 50-60 भी पहुँच जाए तो भी बहुत बड़ी बात बन जाएगी। अब यहाँ पर अगर आप देखते हो तो इनके सीईओ प्रशांत कुमार ने भी कहा था कि पेटीएम पेमेंट बैंक के पास जो मर्चेंट अकाउंट के रूप में ग्राहकों का विशाल नेटवर्क है, yes bank के लिए शानदार अपॉर्चुनिटी है और पीपीबी के मर्चेंट अकाउंट को खरीदने के लिए वो तैयार है। आप सभी को पता होगा कि बैंक के लिए मेन चीज़ होती है क्लाइंट, जितना बड़ा क्लाइंट बेस उतना बिजनेस की अपॉर्चुनिटीज़, उतने प्रोडक्ट प्लेसमेंट की अपॉर्चुनिटीज़। तो अगर यहाँ पर इतना बड़ा यहाँ पर सिनेरियो देखने को मिल रहा है तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा फ़ायदा करने वाला है आने वाले टाइम में। लेकिन एक जो न्यूज़ थी जिसने सबसे बड़ी हालत ख़राब करी yes bank की, वो थी गोल्डमैन सैक्स की तरफ से जो रेटिंग को डाउनग्रेड किया और टारगेट को डाउनग्रेड किया, उसके बाद से yes bank में चीज़ें बहुत हद तक ख़राब हुई। तो ये सारी कहानी मैंने आपको बता दी। अभी तक की कुछ भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आएगी तो फिर नेक्स्ट वीडियो के थ्रू आपको इन्फॉर्म करने वाला हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।